Hello student, once again you are most welcome in this class in which I am going to teach you mathematics class 4, that is workbook of mathematics class 4, chapter is 8 अपवर्त और अपवर्तक, यानी कक्षा 4 का अंक जगत जिसकी ये कार्य पुस्तिका है, जिसका आप पाठ पढ़ने वाले हैं आठवां, जिसका नाम है अपवर्त्य और अपवर्तक। विशेष तरीके की ये नाम है जो आपको हर जगह गणित में पढ़ने के लिए नहीं मिलेंगे। ज़्यादातर हम लोग क्या पढ़ते रहते हैं, गुणनखंड पढ़ते रहते हैं और इंग्लिश में Multiple और Factor पढ़ते रहते हैं। तो दो नाम अलग-अलग हैं, अपवर्त है यहाँ पर, अपवर्तक है। आप बहुत ही अच्छी तरीके से चैप्टर को समझ पाएंगे, बहुत ही आसान है और बहुत ज़्यादा गणित में काम में आने वाला भी है। जब आपको L C M S C F अगर आपको फाइंड करना है तो अगर आपको Multiple या Factor नहीं आते हैं तो आप एल सी एम और एच सी एफ फाइंड नहीं कर पाओगे। तो एक दो एग्जाम्पल आपको लेकर के हम बताते हैं, क्लियरली आप समझ जाओगे क्या अपवर्तक होते हैं, क्या अपवर्तक अपवर्त होते हैं, यानी Factor और Multiple. जैसे Factor एंड Multiple, जैसे एक नंबर हमने यहाँ पर लिख लिया, मान लीजिएगा ये 12 है। अब 12 की टेबल अगर लिखेंगे तो, तो हम लिखेंगे अपवर्तक, अपवर्त। अगर 12 की टेबल लिखें, जैसे 12 वन जा ट्वेल्व, ट्वेल्व टू जा ट्वेंटी फोर, ट्वेल्व थ्री जा थर्टी सिक्स, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट और ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, ट्वेल्व सेवन जा seventy two, dot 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 and so on. मतलब इनफाइनाइटली मैनी, यानी अनंत तक आप 12 की टेबल लिखते चले जाएंगे, कभी भी इसका अंत नहीं होगा। वैसे बारह दाई एक सौ बीस पे हम अंत कर देते हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, आप चाहो जितनी उसकी टेबल लिखते चले जाइएगा। तो जो Multiple था या Multiple या अपवर्त, तो सीधी सी बात ये है वो किसी भी नंबर का पहाड़ा होता है बस। जब हम अपवर्त या Multiple की बात करते हैं तो किसी भी नंबर का पहाड़ा। जैसे उन्होंने कहा कि 5 के कोई शुरू के 6 अपवर्त लिखिएगा या 5 के कोई शुरू के 6 Multiple लिखिएगा, तो आप तुरंत क्या करेंगे, 5 की टेबल लिख देंगे। फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स जा थर्टी। ये इसके Multiple हो गए। अब फिर जब ये Multiple होते हैं तो फिर Factor या अपवर्तक क्या होता है, वो भी यहीं से निकलेंगे, समझिएगा। अभी क्या था, हमने ये बताया कि अपवर्तक, अपवर्त या Multiple से मतलब होता है किसी भी संख्या का पहाड़ा, ठीक। तो जैसे 12 का हमने ये पहाड़ा लिख दिया, ये 12 के Multiple हो गए। अब Factor क्या होते हैं, कुछ नंबर 12 से छोटे इधर भी तो हैं, अर्थात कुछ नंबर इधर ऐसे हैं जिनके पहाड़े में अभी तो 12 आते होंगे। जिन संख्याओं के पहाड़े में 12 आ रहे हैं या जिन संख्याओं के पहाड़े में 5 आ रहे हैं वो ही Factor होते हैं, बस इतना अंतर है। अब देखिएगा, एक के पहाड़े में 12 आएंगे, दो के पहाड़े में 12 आएंगे, तीन के पहाड़े में 12 आएंगे, चार के पहाड़े में 12 आएंगे, छः के पहाड़े में 12 आएंगे और 12 के पहाड़े में भी 12 आएंगे। अब इससे ज़्यादा 12 के Factor नहीं लिखे जा सकते हैं।
तो Factor तो हो गए एक तरीके से परिमित नंबर होते हैं, यानी फाइनाइट नंबर कहते हैं जिनको गिना जा सकता है, लेकिन Multiple को गिना नहीं जा सकता। किसी भी नंबर के Multiple इनफाइनाइट यानी अनंत होते हैं, उनका कभी भी अंत नहीं होता है, लेकिन Factor गिने चुने होते हैं। जैसे हमने बारह के Factor लिखे हैं तो एक दो तीन चार पाँच छः आए। Factor भी दो तरीके के होते हैं, एक होते हैं अभाज्य गुणनखंड, जैसे Factor या गुणनखंड एक ही बात होती है, Factor गुणनखंड या अपवर्तक, ठीक। इंग्लिश में हम लोग कहते हैं Factor और हिंदी में हम लोग गुणनखंड कहते हैं या अपवर्तक कहते हैं, ठीक। अब ये दो तरीके के होते हैं, एक अभाज्य गुणनखंड भी होते हैं, अभाज्य यानी प्राइम Factor जिनको इंग्लिश में कहते हैं, अभाज्य गुणनखंड। अब जैसे बारह के हमें अभाज्य गुणनखंड लिखने तो वो इस प्रकार से लिखा करते हैं, ऐसे दो से काटा छः, दो से काटा तीन, तीन से काटा एक, तो बारह के अभाज्य गुणनखंड जो निकले जाकर वो निकले जाकर दो गुणा दो गुणा तीन, ये अभाज्य गुणनखंड हुए। तो वो अलग मैटर है, आपको अगली चैप्टर में इसमें बताया जाएगा जब हम L C M S C M पढ़ाएंगे। तो ये आपका अंतर एक समझना था। तो ये क्या थे, जैसे हमने एक ही एग्जाम्पल बारह लिया तो बारह का पहाड़ा लिखना है तो ये Multiple होंगे या अपवर्त, और किन किन संख्याओं के पहाड़े में बारह आते हैं ये Factor या अपवर्तक होंगे। आप समझते हैं इसकी एक्सरसाइज। तो ये चैप्टर एट है, अपवर्त और अपवर्तना। देखो यहाँ भी कहा गया है किसी संख्या के अपवर्त का तात्पर्य उस संख्या का पहाड़ा होता है। फिर कहा है किसी संख्या का अपवर्त उस संख्या का किसी भी पूर्ण संख्या से गुणा कर दीजिएगा। जैसे मान लीजिएगा हमें चार के निकाले, चार में एक का गुणा करो, चार एक चार, ये हमारा अपवर्त ही निकलेगा। दो का गुणा करो, चार दो नहीं आठ तीन, यानी सीधी सी बात है, वही बात आगे लौट के टेबल ही तो लिखनी है। अब देखिएगा ये क्वेश्चन यहाँ पर ये गिवन है, देखो समझो और खाली जगह भरते हुए अपवर्त ज्ञात करनी है। अभी पहले हमसे Multiple पूछे गए हैं, दो के पूछे गए, इन्होंने करके दिखाए, ये लिख दिया। अब तीन के आप करेंगे तो यहाँ लिख देंगे थ्री वन जा थ्री, यहाँ लिखेंगे टू, थ्री टू जा सिक्स, यहाँ लिखेंगे थ्री, थ्री थ्री जा नाइन। तो यहाँ पर हमने निकाले हैं थ्री, सिक्स और नाइन। इसी प्रकार से हम फोर के निकाल सकते हैं, फोर वन जा फोर और फोर टू जा एट और फोर थ्री जा ट्वेल्व। तो फोर के जो अपवर्त संख्याएं निकली हैं वो निकली हैं फोर, स्वयं नंबर भी होता फोर, एट और ट्वेल्व। इसी प्रकार से यहाँ पर सिक्स के लिखने तो सिक्स वन जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व और सिक्स थ्री जा एटीन। ठीक है, अगर आपको हिंदी में पढ़े आते छः एक छः, छः दो नहीं बारह, छः तिया अठारह, ऐसे भी लिख सकते हैं। तो छः के जो अपवर्त हमने लिखे हैं सिक्स, ट्वेल्व और एटीन।
अब यहाँ पर एक टेबल दी गई और ये कहा गया इस साड़ी को दे, देख कर दी गई संख्याओं के अपवर्त, यानी यहाँ भी हमसे कुछ संख्याओं के Multiple ही पूछे जा रहे हैं। जैसे संख्या यहाँ पर गिवन है नीचे, ये संख्याएं गिवन है तो टेबल में देख करके चार के अपवर्त लिख दिए, यानी जितने भी उसमें थे सब लिख दिए गए चालीस तक। इसी प्रकार से हमें छः के अपवर्त इसमें लिखने हैं, जहाँ तक आप सीधी सी बात है, छः का पहाड़ा लिख दिए, छः कन छः, छः दूनी बारह, अठारह लिखा हुआ है तो यहाँ लिखेंगे चौबीस, तीस, छत्तीस, बयालीस, अड़तालीस, चौवन, साठ, यानी छः का पहाड़ा लिख दिया। इन the same way यहाँ पर नौ के लिखने हैं तो नौ का लिखने का मतलब है आपके नौ का पहाड़ा लिख दीजिएगा। नौ एक नौ, नौ दूनी अठारह, नौ तीन सत्ताईस, नौ चौक छत्तीस, नौ पंचे पैंतालीस, आगे भी लिख सकते हैं। इसी प्रकार से ग्यारह एकन ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, ग्यारह तीन तैंतीस, ग्यारह चौक चवालीस लिखा हुआ है। और इसमें एक तेरह और अठारह और लिखवाए गए, इनका भी हम पहाड़ा लिख देंगे। तो तेरह एकन तेरह, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तिया उनतालीस, इतने ही पूछे गए। अठारह एकन अठारह, अठारह दूनी छत्तीस, अठारह तिया चौवन, इस प्रकार से हम लिखते चले जाएंगे। तो अब आप समझ पाए होंगे Multiple जो होते हैं या अपवर्त जो होते हैं उस नंबर का पहाड़ा होता है। और यहाँ पर दी हुई संख्याओं के गुणनखंड की श्रृंखला लिखनी है, यानी Factor ट्री बनाना है हमें। तो Factor ट्री में क्या होता है, इस प्रकार से एक ग्राफ सा बनता चला जाता है। जैसे यहाँ पर ये गिवन है, ये चौबीस के उन्होंने बनाए हैं। तो आप देखिएगा ये तीस है जैसे, तो तीस का हम क्या करेंगे, यहाँ बीच में आप तीस लिख लीजिएगा और तीस के दो भाग करेंगे, एक तरफ दो आ जाएगा, एक तरफ पंद्रह आ गया। ठीक, अब दो को इससे आगे तोड़ नहीं सकते, लेकिन पंद्रह को हम तोड़ सकते हैं, एक तीन में तोड़ सकते हैं और एक पाँच में तोड़ सकते हैं। ये लो तीस के Factor ट्री बन गया। और इसी प्रकार जैसे यहाँ पर चौबीस के दो बनाए थे, आप चाहो तो तीस के दो बना दो। जैसे तीस के इस प्रकार से कर सकते हैं, जैसे ये थर्टी है हमारे पास, तो एक तरफ तीन कर दो और एक तरफ दस कर दो और फिर इसको दो कर दो, इधर पाँच कर दो, बस इससे ज़्यादा नहीं कर सकते। मतलब नंबर वही आएंगे। देखो यहाँ पर दो तीन पाँच और दो तीन पाँच, नंबर वही आने हैं। और इसी प्रकार से यहाँ पर सिक्सटी और सेवेंटी टू के Factor ट्री बनाने, सिक्सटी को आप यहाँ बीच में लिख लीजिएगा। पहले दो भाग में तोड़ेंगे, इस प्रकार से दो भाग में तोड़े, एक तरफ दो बचे इस प्रकार से, तो इधर रह जाएगा हमारा तीस। अब तीस को दो भागों में तोड़ेंगे, एक तरफ दो रह गया, एक तरफ पंद्रह। अब दो को तोड़ नहीं सकते, पंद्रह को तोड़िएगा, एक तरफ तीन रह गया, एक तरफ पाँच आ गया। इससे ज़्यादा नहीं किया जा सकता, फिनिश हो गया, क्योंकि ये प्राइम नंबर आ गए लास्ट में। इसी प्रकार सेवेंटी टू के देख लीजिएगा, तो सेवेंटी टू भी एक तरफ दो करेंगे तो एक तरफ आ जाएगा छत्तीस दूनी बहत्तर होते हैं। अब छत्तीस को तोड़िएगा दो भागों में, एक तरफ दो आ जाएगा तो एक तरफ अठारह आ जाएगा। इसी प्रकार से अठारह तोड़िए एक तरफ तो दो आ जाएगा, एक तरफ नौ आ जाएगा। और नौ को जब तोड़ेंगे तो एक तरफ तीन आ जाएगा, दूसरी तरफ भी तीन आ जाएगा। तो इस प्रकार से ये Factor ट्री भी बनाया जा सकता है।
अब यहाँ पर भी एक टेबल दी गई है, पहले आप इस टेबल को सही तरीके से देख लें, फिर इस टेबल से संबंधित ही हमें यहाँ पर क्वेश्चन दिए गए। ये कहा गया है कि 18 से बड़ी और 28 से छोटी भाज्य संख्याएं लिखिएगा इसमें देख करके। तो 18 से बड़ी भाज्य संख्या एक तो 20 होगी, एक 21 होगी, 22 होगी, 24 होगी, 25 होगी, 26 होगी और 27 होगी। यानी वो संख्याएं जो किसी के पहाड़े में भी आ जाएं एक के अलावा, वो भाज्य संख्याएं होती हैं। और इनके 18 और 24 के बीच में अभाज्य संख्या एक 19 और 23 दो ही अभाज्य संख्याएं पड़ रही, तो हमने दो ही छोड़ दी और सभी संख्याएं लिख दी हैं। इसी प्रकार से 24 से बड़ी और 48 से छोटी यहाँ अभाज्य संख्याएं लिखनी है, ध्यान रखें। भाज्य का मतलब है जो एक के अलावा किसी भी संख्या के पहाड़े में आ जाए वे भाज्य होती हैं, और जो केवल एक या स्वयं के पहाड़े में आए या केवल जिनके दो ही Factor किए जा सकते वे संख्याएं अभाज्य संख्याएं होती हैं। तो 28 से बड़ी पहली अभाज्य संख्या है 29, फिर है 31, उसके बाद है 37, फिर है 41, फिर है 43 और एक है लास्ट में 48 से छोटी 47। ये वो संख्याएं हैं जो किसी के पहाड़े में नहीं आती, या तो स्वयं के पहाड़े में आती हैं या एक के पहाड़े में आती हैं, या जब इनके आप गुणनखंड करेंगे तो या तो एक आएगा या वही संख्या, यानी 29 गुणा एक, ये दो ही Factor होंगे, इसके अलावा कोई Factor नहीं होगा। अर्थात हम ये कह सकते हैं जिन संख्याओं के केवल दो ही गुणनखंड किए जा सकते हैं वे संख्याएं अभाज्य कहलाती हैं, और जिन संख्याओं के दो से ज़्यादा गुणनखंड किए जा सकते हैं वे संख्याएं भाज्य संख्याएं कहलाती हैं। अब यहाँ पर हमसे पूछा गया है 48 से बड़ी और 58 से छोटी सम संख्या है। सम का मतलब होता है जिन संख्याओं के लास्ट में 0, 2, 4, 6, 8 इनमें से कोई अंक अंतिम अंक आ जाए उस संख्या का तो वह संख्या सम होती है। तो 48 से बड़ी पहली सम संख्या 50 है, फिर 52 है, फिर 54 है और फिर 56 है। बस 58 से छोटी चाहिए और 48 से बड़ी चाहिए। देखो इनके सब किसी सब संख्या के लास्ट में या तो 0 होगा या 2 या 2, 4, 6, 8 ऐसे आती हैं। ठीक इसी प्रकार से 49 से बड़ी और 57 से छोटी विषम संख्या है। विषम संख्याएं भी होती हैं जिनके लास्ट में 1, 3, 5, 7 और 9 होते हैं, ये सब संख्याएं विषम होती हैं। तो 49 से बड़ी एक 51 आएगी पहली, फिर आएगी 53, फिर आएगी 55 और फिर आएगी बस 55 ही 57 से छोटी चाहिए। तो तीन ही संख्याएं 49 और 57 के बीच में विषम संख्याएं पड़ रही हैं, क्योंकि 6 संख्या बीच में आ रही हैं तो 3 सम हो गई, 3 विषम हो गई। और यहाँ पर कुछ बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हमसे पूछे जा रहे हैं। देखिएगा, सबसे छोटी अभाज्य संख्या सम होती है यानी 2, तो 2 हमेशा सम होती है। किन्हीं दो सम संख्याओं का योगफल भी हमेशा सम ही होगा। कोई दो सम संख्याएं आप ले लीजिए, जैसे हमने पाँच सॉरी ये ले लिए हमने सम संख्या के रूप में, एक ले लिया 14 और एक ले लिया 8। जब इनका आप एडिशन करेंगे तो ये आ जाएगा 22, तो वो भी सम ही होगा।
किन्हीं दो विषम संख्याओं का योगफल ये ज़रूरी नहीं है कि विषम हो, वो सम भी हो सकता है, ठीक है, या सम ही होता है हमेशा। कोई भी दो विषम संख्याएं आप ले लें, जैसे हमने पाँच ले लिया, तीन ले लिया तो एडिशन तो आठ आ गया, तो ये सम हो गया। हमने सात ले लिया और पाँच ले लिया तो ये बारह आ गया। तो विषम संख्याओं का योगफल भी हमेशा सम ही होता है और सम का तो सम होता ही है। और फिर यहाँ से पूछे एक से दस तक की सभी सम संख्याओं का योग कितना होगा। एक से दस तक की सभी सम संख्याओं का योग कितना होगा। देखो ये योग जो होगा वो कैसा होगा, कितना होगा वो नहीं पूछा जा रहा, कैसा होगा। सम संख्याओं का योगफल भी सम ही होगा हमेशा, ठीक है। दस से बीस तक की सभी विषम संख्याओं का योगफल भी सम ही होगा, क्योंकि ऊपर बता चुके हैं विषम संख्याओं का योगफल भी सम ही होता है, सम का सम होता ही है। पंद्रह से पच्चीस तक की सभी विषम संख्याओं का योग, विषम संख्याओं का योग भी सम ही होता है। किसी विषम संख्या में एक जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त होती है वो सम ही, कोई भी विषम संख्या आप ले लीजिएगा, जैसे मान लीजिएगा हमने ये ये सवाल है, किसी भी विषम संख्या में एक जोड़ने पर संख्याओं का योग, विषम संख्या मान लीजिए नाइन है, एक हमने जोड़ा तो क्या आ गया टेन, तो किसी विषम संख्या में जब एक जोड़ेंगे तो आगे फिर हमको सम संख्या ही प्राप्त होगी। और अब देखिएगा इसमें अपवर्तक आ गए, छः के अपवर्तक मतलब वे संख्याएं जो जिनके पहाड़े में छः आते हैं, ठीक। तो यहाँ छः के अपवर्त लिखवाए गए, छः दूनी बारह, छः तिया अठारह, छः चौक चौबीस। सात के अपवर्तक क्या होंगे, केवल एक और सात, और सात के अपवर्तक क्या होंगे, सात है, चौदह है, इक्कीस है, अट्ठाईस, इस प्रकार से पहाड़ा लिखते चले जाइए। अब बारह के अपवर्तक, बारह किन किन संख्याओं के पहाड़े में आता, अभी हमने एग्जाम्पल बताया था, एक दो तीन चार छः और बारह, और बारह के अपवर्त होंगे बारह, चौबीस, छत्तीस, अड़तालीस, आगे भी, मतलब अनगिनत होते हैं। पंद्रह के अपवर्तक एक तीन पाँच और पंद्रह, इन सभी संख्याओं के पहाड़े में पंद्रह आते हैं। अब यहाँ पर पंद्रह का पहाड़ा लिख दो, पंद्रह तीस पैंतालीस साठ डॉट डॉट डॉट। कोई दो विषम संख्याएं जो भाज्य हों, ऐसी दो विषम संख्याएं, भाज्य का मतलब है विषम संख्याएं लिखो जो किसी दूसरी संख्या के पहाड़े में भी आती हों। जैसे एक नौ हो गई और एक पंद्रह हो गई, देखो ये नौ तीन के पहाड़े में आता, पंद्रह पाँच और तीन के पहाड़े में आता, विषम भी है। कोई दो विषम संख्याएं जो अभाज्य हों, तो दो के अलावा सभी विषम संख्या, सभी अभाज्य संख्याएं विषम ही होती हैं। तो दो विषम संख्याएं हैं जो अभाज्य लिखवाएंगे, तो एक आप लिख दीजिएगा पाँच लिख दीजिएगा, सात लिख दीजिएगा, तीन भी है, तीन पाँच सात ग्यारह, ठीक। तो अभाज्य भी है, विषम भी है। एक सम और एक विषम संख्या का योगफल हमेशा भाज्य हो। एक ऐसी संख्या लिखिएगा कि एक विषम और एक सम और एक विषम संख्या का योग योगफल लिखिएगा जो भाज्य हो। तो जैसे विषम संख्या आप, जैसे एक सम का आ गया, सम संख्या जैसे हमने ले ली आठ और विषम संख्या ले लो सात। अब जरा इनका एडिशन करो, आठ सम है सात विषम है, एडिशन करो तो पंद्रह आ रहा, पंद्रह एक भाज्य संख्या है जो तीन और पाँच के पहाड़े में आ रही है। तो ये चैप्टर था आठवां, अपवर्त और अपवर्तक, वो भी हमने इसकी एक्सरसाइज का समझाने की कोशिश की। आशा करता हूँ आपने समझा होगा। इस क्लास में इतना ही, that's all.